हलो दोस्तों मैं आपके सामने एक नई मोटिवेशन कायने लेका आया हूँ जिससे आपकी सोच और आपके वातावरन पर निर्बर करेगा दोस्तों ये कहानी एक पील के बारे में है जो की अपना गोसला बर्गत के पेड़ के उपर डाल तका है एक दिन की बात है एक दिन जब तेज हवा का धोका आता है तब उसका अंडा गिर जाता है जो की जंगली मुर्गी के गोसले में जा गिरता है मुर्गी अपना अंडा समझ कर उस अंडे की देखबाल करने लगती है जब उससे बच्चा निकलता है तो वो मुर्गे की तरह वेवार करने लगता है उसकी उडान भी मुर्गे की तरह होती है एक पार की बात है जब चील ने उस बच्चे को देखा तू उसके पास आकर उसके समझाया तुम मेरी तरह दिखते हो तुम आश्मान में उसकी उडान क्यों नहीं बते उसने बोला मैं मुर्गी हूँ मैं कैसे उचा उड़ सकती हूँ तब चील समझ गई कि ये मेरा बच्चा है जो की दुफान से गिर गया था चील ने उस बच्चे को अपनी पीट पर बिठाया और उचे हवाव में ले जाकर छोड़ दे बच्चा डर गया और डरते डरते उसने पांक पंक खिलाने शुरू कर दिए और वो बच्चा उड़ने लगा उड़ते उड़ते और उचाई पर जाक और वो बच्चा समझ गया कि वे चील सही कह रही थी और उसको अपनी काबिलियत पर एसास होने लगता है और वे अराम से उड़ने लगता है दोस्तों हमारे आसपास में कुछ समाज में रेने वाले लोग हमारे दिमाग में डर डाल देते हैं और कुछ नयाक प्रियोग करने से रोकते हैं और वे बताते हैं कि आप ऐसा करोगे तो आप ऐस सपल हो जाओगे और वो डर हमारे दिमाग मान सिकता में ऐसा हावी हो जाता है कि हम कुछ नया करने से डरने लगते हैं दोस्तों हमें अपने आसपास में मोल ऐसा बनाना है ऐससे सकरात्मक लोगों से दोस्ती रखनी है जिससे हम आगे बढ़ सकते हैं नकरात्मक लोगों से दूर रहना है औ और अपनी सपलता को हसिल करना है दोस्तों वीडियो पसंद आये तो सब्क्राइब लाइक